रसोई घर का नियम नहीं जानेंगे तो होगा भारी नुकसान। नंबर एक, भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ न धोएं। थाली में कभी झूठा न छोड़ें। भोजन करने के बाद थाली को कभी kitchen स्टैंड, पलंग या टेबल के नीचे न रखें, ऊपर भी न रखें। रात्रि में भोजन के झूठे बर्तन घर में न रखें। नंबर दो, भोजन की थाली को हमेशा पाट, चटाई, चौक या टेबल पर सम्मान के साथ रखें। खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से न पकड़ें, ऐसा करने से खाना प्रेत योनि में चला जाता है। नंबर तीन, रात में चावल, दही और सत्तू का सेवन करने से लक्ष्मी का निरादर होता है। अतः समृद्धि चाहने वालों को तथा जिन व्यक्तियों को आर्थिक संकट रहते हैं उन्हें इनका सेवन रात के भोजन में नहीं करना चाहिए। नंबर चार, भोजन सदैव पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके खाना चाहिए। संभव हो तो रसोई घर में ही बैठकर भोजन करें, इससे राहु शांत होता है। और जूते पहने हुए कभी भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर पाँच, kitchen के नल से पानी का टपकना आर्थिक क्षति का संकेत है। घर में किसी भी बर्तन से पानी रिस रहा है तो उसे भी ठीक करवाएं। नंबर छः, रसोई घर में kitchen स्टैंड के ऊपर सुंदर फलों और सब्जियों के चित्र लगाएं। अन्नपूर्णा माता का चित्र भी लगाएं तो घर में बरकत बनी रहेगी। नंबर सात, लोहे के बर्तन खाना पकाने के लिए सबसे सही पात्र माने जाते हैं। शोधकर्ताओं की माने तो लोहे के बर्तन में खाना बनाने से भोजन में आयरन जैसे जरूरी पोषक तत्व बढ़ जाते हैं। नंबर आठ, रसोई घर में टूटे फूटे बर्तन, अटाला या झाड़ू ना रखें। नंबर नौ, रसोई घर के पास बाथरूम या शौचालय कतई ना बनाएं। नंबर दस, रसोई घर में भोजन करते समय आपका मुख उत्तर पूर्व दिशा में होनी चाहिए। नंबर ग्यारह, रसोई घर में पीने का पानी उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। दोस्तों, आपको यदि हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।